नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका RSCIT परीक्षाओं तथा सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की इस प्रश्नोत्तरी में। और यदि आपको ये क्लास पसंद आए, इन क्वेश्चंस को पसंद आए, हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आए तो इस क्लास को लाइक जरूर करें। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक की तरफ बढ़ते हैं। अपना क्वेश्चन नंबर एक है, एम एस आउटलुक 2010 का मुख्य उपयोग क्या है? इसका पहला ऑप्शन है, इसका उपयोग ड्राइंग एप्लीकेशन के रूप में किया जाता है, इसका उपयोग गणना करने वाली एप्लीकेशन के रूप में किया जाता है, या फिर इसका उपयोग ईमेल एप्लीकेशन के रूप में किया जाता है, या इसका उपयोग वेब ब्राउजिंग एप्लीकेशन के रूप में किया जाता है। देखिए आउटलुक, एमएस आउटलुक होता कैसा है? देखिए कुछ इस प्रकार से हमारे सामने ये आउटलुक शो होता है। जब भी अपन ओपन करते हैं तो एमएस आउटलुक कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। एमएस आउटलुक के काम क्या आता है? ये ईमेल की तरह ही काम में लिया जाता है। जिस प्रकार अपन जीमेल के द्वारा अपन किसी को मेल कर सकते हैं, उसी प्रकार इसके जरिए भी अपन कर सकते हैं। तो बात आती है इन दोनों में फर्क क्या है। इसके अंदर क्या है, एक से अधिक ईमेल अपन इसके अंदर अटैच कर सकते हैं। जैसे किसी के पास चार पांच मेल है, एक किसी की पर्सनल है, एक बिजनेस है, एक कोई सेल्स के है, इसी प्रकार कुछ चार पांच है, तो उनको एक साथ इसके अंदर मर्ज किया जा सकता है, जो किसी को भी किसी मेल से तुरंत मेल किया जा सके। इसके अलावा इसके अंदर देखिए कैलेंडर भी है और इसके अंदर कॉन्टैक्ट नंबर भी ऐड कर सकते हैं और टास्क भी इसके अंदर ऐड किया जा सकता है। बाकी सारा ऑप्शन वही होता है जो जिस प्रकार अपन मेल में करते हैं, टू, सीसी और यहाँ पे ऑब्जेक्ट आ जाता है। बात करें इसके अंदर अगर इस फाइल को अपन सेव करते हैं तो इसका एक्सटेंशन क्या होता है, तो इसका एक्सटेंशन होता है dot A C C D B। तो अपना इसका सही आंसर क्या है? अपना इसका सही आंसर है इसका उपयोग ईमेल एप्लीकेशन के रूप में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है फ्लो चार्ट क्या होता है? ऑप्शन देख लेते हैं। यह एक नियोजक टूल है जो एक प्रक्रिया के एल्गोरिथम का प्रतिनिधित्व करता है। यह पूर्व निर्मित छवियों को संदर्भित करता है जिन्हें खोज बॉक्स से लाया जा सकता है। अगला ऑप्शन है इसका उपयोग एक दस्तावेज में पाठ को शामिल करने के लिए किया जाता है जिसे प्रत्येक पृष्ठ पर दोहराया जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अपने इसका तो अपना इसका सही आंसर क्या है? अपना इसका सही आंसर है यह एक नियोजक टूल है जो एक प्रक्रिया के एल्गोरिथम का प्रतिनिधित्व करता है। देखिए फ्लो चार्ट किस प्रकार से शो होता है। अपना जो इस प्रकार से जो कोई सूचना अपन प्रदर्शित करते हैं उसे ही फ्लो चार्ट कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है राजस्थान सरकार द्वारा क्लाउड आधारित भंडारण समाधान है। इनमें से राजस्थान सरकार द्वारा क्लाउड स्टोरेज वॉलेट कौन सा है? Rajasthan e wallet, e Gyan, RPSC, Rajasthan e sign. तो अपना इसका सही आंसर क्या है? राजस्थान ई वॉलेट।
राजस्थान ई वॉलेट किस प्रकार से दिखाई देता है? कुछ इस प्रकार का अपना जो डैशबोर्ड है वो होता है राजस्थान ई वॉलेट का। जब भी अपन अपना RSCIT का ई सर्टिफिकेट डाउनलोड करेंगे तो इसके जरिए ही किया जाएगा। जहां पे आपको मिलेगा, यहाँ पे अप्रूवल में दिखाई देगा। अगर कोई डॉक्यूमेंट आपका दस्तावेज अप्रूवल है, कितने अप्रूवल हैं वो यहाँ पे दिखाई देंगे। रिसीव कितने हैं, होल्ड कितने कर रखे हैं, रिजेक्ट कितने डॉक्यूमेंट है, वो सारे के सारे यहाँ पे दिखाई देंगे। तो अपना इसका सही आंसर क्या है? राजस्थान ई वॉलेट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जानकारी आधार कार्ड से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सी आधार कार्ड से संबंधित नहीं है? व्यक्ति का नाम, बिल्कुल आधार कार्ड के अंदर व्यक्ति का नाम होता है। फोटोग्राफ, बिल्कुल फोटोग्राफ होती है। जो अपना आंखों का रेटिना है उसको भी स्कैन किया जाता है। और सीवीवी, सीवीवी इसके अंदर नहीं होता है। तो आधार कार्ड किस टाइप का होता है? जैसे आपके सामने ये है, ये अपना आधार कार्ड है जहां पे डेट ऑफ बर्थ होती है, नाम होता है, जेंडर होता है। इसके अलावा यदि आपको, इसके अलावा अपनी जो इसकी साइट है वो होती है UIDAI। Site देख लीजिए, ये है अपनी इसकी साइट। UIDAI की फुल फॉर्म होती है unique identification authority of India. इस वेबसाइट के जरिए अपन अपना जो आधार कार्ड है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा देखिए सीवीवी क्या होता है। सीवीवी होता है डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के अंदर। यहां पे देखिए जो तीन अंकों का एक नंबर होता है वो होता है सीवीवी। यहां पे देखिए कार्ड का नाम होता है और यहां पे एक्सपायरी डेट होती है और यहां पे कार्ड के ऊपर कार्ड होल्डर का नेम होता है। तो अपना सीवीवी किसके अंदर आता है? सीवीवी आता है डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के अंदर। तो अपना इसका सही आंसर क्या होगा? अपना इसका सही आंसर होगा सीवीवी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, एमएस वर्ड 2010 में सम्मिलित हाइपरलिंक को कैसे खोलें? केवल हाइपरलिंक के ऊपर क्लिक करके, या फिर एल्ट कुंजी को दबाएं और फिर हाइपरलिंक के ऊपर क्लिक करें, या फिर कंट्रोल, कंट्रोल है, या फिर कंट्रोल कुंजी दबाएं और फिर हाइपरलिंक के ऊपर क्लिक करें, या फिर शिफ्ट कुंजी दबाएं और फिर हाइपरलिंक के ऊपर क्लिक करें। तो अपना इसका सही आंसर क्या होगा? कंट्रोल कुंजी दबाएं और फिर हाइपरलिंक के ऊपर अपन क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा हाइपरलिंक नहीं ओपन होगा। हाइपरलिंक की शॉर्टकट की क्या होती है? हाइपरलिंक की शॉर्टकट की होती है control plus K. Hyperlink Microsoft Word की अगर बात करें तो हाइपरलिंक कहां पे होता है? इंसर्ट टैब के अंदर हाइपरलिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, हाइपरलिंक ओपन हो जाएगा। हाइपरलिंक क्या काम में लिया जाता है? हाइपरलिंक दो फाइलों को अटैच करने के लिए काम में लिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ओटीपी सुरक्षित ऑनलाइन लेन देन के लिए अतिरिक्त सुरक्षा सुविधाओं में से एक रूप में उपयोग किया जाता है। ओटीपी का पूर्ण रूप क्या है? देखिए, जब भी अपन, जब भी हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर किसी को पेमेंट भेजते हैं या फिर कोई फॉर्म अप्लाई करते हैं, उसके लिए हमारे पास एक मैसेज आता है जो सिक्स डिजिट का भी हो सकता है, फोर डिजिट का भी हो सकता है, उसे ओटीपी कहा जाता है। यहाँ पे ओटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ओटीपी की फुल फॉर्म होती है वन टाइम पासवर्ड।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, एमएस पावर पॉइंट 2010 में स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स डैश में उपलब्ध होता है। एमएस पावर पॉइंट 2010 में स्मार्ट आर्ट कहां पे उपलब्ध होता है? तो वह होता है इंसर्ट टैब के अंदर हमारे पास स्मार्ट आर्ट उपलब्ध होता है, स्मार्ट आर्ट ऑप्शन होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, प्रेजेंटेशन में एक नई स्लाइड डालने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? जब भी अपन प्रेजेंटेशन बना रहे हैं तो उसके अंदर कोई नई स्लाइड डालनी हो तो किस की के द्वारा अपन डाल सकते हैं? तो वह है control plus M. Control B क्या काम में आता है? कंट्रोल बी काम में आता है किसी वर्ड को बोल्ड करना हो, बोल्ड करना हो तब अपन कंट्रोल की का इस्तेमाल करते हैं। कंट्रोल ए का क्या काम में आता है? जब भी अपने पास कोई डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट में कुछ लिखा है, उस सारे टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए काम में लिया जाता है। एक होता है control D, control plus D. यह जो स्लाइड में आप काम कर रहे हो उस स्लाइड की सेम कॉपी करनी हो तो अपन कंट्रोल डी इस्तेमाल में लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सॉफ्टवेयर सिस्टम का एक उदाहरण नहीं है जिसे वर्ल्ड वाइड वेब पर जानकारी खोजने के लिए डिजाइन किया गया है? तो बिंग, याहू, गूगल ये तो है सर्च इंजन। एक पेंट है, यह पेंट करने कोई डिजाइन करने के लिए काम में आता है, यह वर्ल्ड वाइड वेब पर कोई जानकारी खोजने के लिए काम में नहीं लिया जाता। तो अपना ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वायरलेस संचार का समर्थन या उपयोग करता है? इनमें से कौन सा वायरलेस संचार का समर्थन करता है? Coaxial cable, optical fibre, twisted pair wire या फिर जीपीआरएस। तो अपना इसका सही आंसर क्या होगा? जीपीआरएस। देखिए जीपीआरएस की फुल फॉर्म की बात करें तो जीपीआरएस की फुल फॉर्म होती है general packet radio service, general packet radio service. और देखिए एक और होता है जीपीएस। जीपीआरएस और जीपीएस में फर्क होता है। जीपीएस, जीपीएस की फुल फॉर्म होती है global positioning system, global positioning system. GPS तो क्या काम में आता है? कोई लोकेशन जानने के लिए काम में आता है। और जीपीआरएस सिम से संबंधित होता है। हम किसी को फोन करते हैं, वॉइस कॉल या इंटरनेट चलाते हैं, जीपीआरएस के जरिए ही चलाया जाता है। जीपीआरएस के कारण ही अपन वॉइस कॉल और इंटरनेट चला सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में सबसे नीचे जो स्क्रीन प्रदर्शित होती है उसे क्या कहा जाता है? देखिए एमएस वर्ड देख लेते हैं, ये है अपना एमएस वर्ड। इसके नीचे यहां पे एक स्क्रीन है, यहां पे एक स्क्रीन दिखाई दे रही है जिसके अंदर टोटल पेज बताते हैं, कौन सा पेज आपने ओपन कर रखा है, कितने पेज आपने टाइप किए हैं, और यहां पे जूम इन जूम आउट बताता है। तो यह क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है तो यह कहलाता है स्टेटस बार। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, आप केबल, आप डैश केबल का उपयोग करके पीसी और मोबाइल के बीच डाटा स्थानांतरित कर सकते हैं। जब भी हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप से अपने मोबाइल से कोई फोटो डालनी हो या फिर कोई डाटा ट्रांसफर करना हो तो किन के जरिए करते हैं? तो अपन वो करते हैं यूएसबी के जरिए। देखिए यूएसबी की फुल फॉर्म होती है universal serial bus, universal serial bus. एक देखिए किस प्रकार की होती है अपनी यूएसबी केबल, कुछ इस प्रकार से अपने यूएसबी केबल दिखाई देती है। ये अपनी यूएसबी केबल, ये तो हमने सभी ने देखी होगी। एक होता है यूएसबी कार्ड, तो वो कुछ इस प्रकार से हमारे सामने यूएसबी कार्ड होता है, यूएसबी कार्ड। आगे बढ़ते हैं, तो अपना इसका सही आंसर क्या था? यूएसबी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, पेज के आरंभ में जाने के लिए किस की का प्रयोग करेंगे? मान लीजिए आप किसी पेज के ऊपर काम कर रहे हैं, आपको पेज के ऊपर ही ऊपर टॉप पे जाना है, तब अपन किस की का उपयोग करेंगे? तो अपन करेंगे कंट्रोल प्लस होम। यदि अपन पेज के नीचे जाना हो तो कंट्रोल के साथ एंड प्रेस करेंगे। तो अपने इसका सही आंसर क्या है? Answer number A. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, Google driver, Microsoft one driver और ड्रॉपबॉक्स डैश का उदाहरण है, किसका उदाहरण है? तो यह है क्लाउड स्टोरेज सर्विसेज के उदाहरण है ये। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सिस्टम के हार्डवेयर का उदाहरण है? इनमें से कंप्यूटर सिस्टम के हार्डवेयर का उदाहरण कौन सा है? एमएस वर्ड 2010 या एमएस एक्सेल 2010, MS Paint, math tool, Google Chrome, Mozilla Firefox. देखिए ये तीनों तो है सॉफ्टवेयर, और यह इनपुट और आउटपुट डिवाइस यह होते हैं हार्डवेयर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चंस की अगर अपन बात करें तो पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की आवाज को सुनने या रिकॉर्ड करने के लिए किस कार्ड का प्रयोग करेंगे? तो वो करेंगे अपन साउंड, साउंड कार्ड का। आगे बढ़ते हैं, जब कोई यूजर डैश पर माउस ले जाता है तो वह हैंड के आकार का हो जाता है। कहां पे ले जाने पर माउस हैंड के आकार का हो जाता है? हाइपरलिंक के ऊपर ले जाने से, हाइपरलिंक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, एमएस वर्ड 2010 में किस ऑप्शन के द्वारा डॉक्यूमेंट को ऑटोमेटिक रूप से फॉर्मेट किया जा सकता है? तो वह किया जा सकता है, तो वह किया जा सकता है स्टाइल ऑप्शन के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, एक्सेल में किसी टैब में आपको टेबल, ग्राफिक्स और हाइपरलिंक जैसे विशेष घटकों को जोड़ने की सुविधा मिलती है, किस टैब के अंदर मिलती है? तो वह मिलती है इंसर्ट टैब के अंदर।
इंसर्ट टैब के अंदर। आगे बढ़ते हैं, एमएस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम कितने प्रतिशत हो सकता है? तो वह हो सकता है 400% तक। आगे बढ़ते हैं, पिछली क्लास के रिवीजन की बात करें तो एमएस एक्सेल 2010 में उपयोगकर्ता या तो डैश व्यू या डैश व्यू में एक नई टेबल बना सकता है, वह बना सकता है डिजाइन डाटा शीट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, एक एम्बेडेड भौतिक वस्तुओं का नेटवर्क है जो इलेक्ट्रॉनिक सॉफ्टवेयर, सेंसर और नेटवर्क कनेक्टिविटी के साथ इन वस्तुओं को क्लाउड पर डेटा एकत्रित करने और विनिमय करने में सक्षम बनाता है, तो वह है इंटरनेट ऑफ थिंग्स। देखिए ये पिछली क्लास के क्वेश्चंस हैं, इनके फटाफट आप कमेंट बॉक्स में इनके आंसर दें। यूएसबी का पूर्ण रूप क्या है? यूएसबी का पूर्ण रूप है यूनिवर्सल सीरियल बस। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, टेलीफोन लाइन पर डिजिटल डाटा भेजने के लिए डैश का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? तो वह किया जाता है मोडेम का। आगे बढ़ते हैं, एमएस आउटलुक 2010 में बैकअप और पुनर्स्थापना प्रक्रिया के सही चरण क्या हैं? तो वह है आउटलुक में पहले अपनी सामग्री को डॉट पीएसटी फाइल के अंदर सेव करें, फिर उसे एक्सपोर्ट करें और उसके बाद एक ही बार में अलग-अलग कंप्यूटर पर या किसी अन्य में प्रोफाइल से सब कुछ इंपोर्ट कर लें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है बिट का पूरा रूप। बिट का पूरा रूप है बाइनरी डिजिट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन एक ग्राफिकल पैकेज है? तो वह है कोरल ड्रॉ। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है एच टी टी पी एस क्या है? तो वह है एक वेबसाइट को सुरक्षित बनाता है। यह यह एक प्रोटोकॉल है, इसका ज्यादातर प्रयोग शॉपिंग और बैंकिंग के लिए किया जाता है। तो उपरोक्त में से सारे के सारे सही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है जब किसी टेक्स्ट को लिखते समय उसमें किसी भी तरह का बैकग्राउंड लगाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है टेक्स्ट इफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, कंपाइलर क्या है? यह एक हाई लेवल के भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है और उच्च श्रेणी की भाषा को निम्न श्रेणी की भाषा में बदलता है। ये दोनों ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर में डिस्क कहां रखी जाती है? डिस्क ड्राइवर के अंदर। अगला क्वेश्चन है विंडोज 7 के बाद माइक्रोसॉफ्ट ने कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया? विंडो 8। आगे बढ़ते हैं, एमएस वर्ड 2010 में किस ऑप्शन के द्वारा डॉक्यूमेंट को ऑटोमेटिक रूप से फॉर्मेट किया जा सकता है? वह किया जा सकता है स्टाइल ऑप्शन के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, एक्सेल में किसी चार्ट के ऊपर बना बॉक्स जिसमें प्रत्येक व्यक्तिगत रिकॉर्ड का नाम अंकित होता है वह कहलाता है लीजेंड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है मुख्य एडिटिंग व्यू है, तो वह है नॉर्मल व्यू। तो साथियों ये थे अपने आज के कुछ क्वेश्चंस। उम्मीद है ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, कुछ नया सीखते रहिए, खुद को और समाज को आत्मनिर्भर बनाने में सहयोग करते रहिए।